वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, exam preparation में मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। और हम लोग जैसा कि Modern Indian history में 1857 का रिवोल्ट पढ़ रहे थे, आज उसी को कंटिन्यू करेंगे। पिछली क्लास जिन्होंने भी नहीं देखी वो देख लें, ये क्लास डेली दोपहर एक बजे आती है और ये क्लासेस सारी Day Wise series के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसी में ऐड हो रही हैं, चाहे आप R O R O re-exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर U P P S C, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जी एस सेक्शन आप यहाँ से कवर कर सकते हैं। इसके साथ साथ इन क्लासेस की पीडीएफ चाहिए, अदर कोई स्टडी मटेरियल चाहिए या फिर कोई और कोर्स की आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, study for civil services का ऐप डाउनलोड करके वहाँ पर आप अपने कोर्स को परचेज़ कर सकते हैं और Gyan sir coupon code apply करके आपको तुरंत ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। इन कोर्सेज में आपको फुल स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है latest trend और pattern के आधार पर। इसके साथ साथ आपको डेली प्रैक्टिस कराई जाती है और आप चाहें तो पेड क्विज ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेस्ट सीरीज़ आपको लेनी है वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन आपको ऐप में मिल जाएगी। अगर कोई जानकारी आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने नंबर डाल दिए हैं, आप उन पर कॉल या मैसेज करके भी पेड कोर्स की जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए बिना देर के आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। हमने 1857 के रिवोल्ट में केंद्र और नेता समझ लिए थे, कहाँ कहाँ पर किस केंद्र पे कौन से नेता थे और किस गवर्नर जनरल ने उसको रोकने का या फिर विद्रोह को दबाने का कार्य किया। इसके अलावा भी कुछ लिस्ट देखी थी, आज उनसे आगे के जो facts हैं उनको प्रिपेयर करने हैं। अब वो facts हम लोग देखेंगे जो 1857 के रिवोल्ट के लिए इम्पॉर्टेंट हैं, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है कि नत्थे खां का संबंध टीकमगढ़ की रानी लड़ाई सरकार से था और ये ग्वालियर घराना के ख्याल के क्लासिकल संगीतकार थे और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान सलूम्बर के ठिकानेदार केसरी सिंह ने भी तात्या टोपे की सहायता की थी। मदारी पासी का नाम आपने कई बार सुना होगा। ये उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन से संबंधित हैं और वर्ष 1921 से 1922 में अवध प्रांत के किसानों के हित में इन्होंने मदारी पासी और सहदेव ने एक आंदोलन चलाया था। मदन मोहन मालवीय ने सन 1916 ईस्वी में भारतीय उद्योग आयोग की अलग से रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। अब ये इस जगह पर इसलिए दिया गया है क्योंकि 1857 के रिवोल्ट में दे करके इनको इनके नाम दे दिए जाते हैं, तब आप कंफ्यूज होते हैं कि ये इनसे रिलेटेड थे या नहीं थे। तो आप इन नाम को याद कर लीजिए और इनके साथ साथ ये किस विद्रोह से या फिर किस समय के विद्रोह से ये रिलेटेड थे वो दिया गया है। फिर आगे देखते हैं।
अगला पॉइंट है, अवध प्रांत को सैनिकों का पौधशाला कहा जाता है। मेरठ षड्यंत्र ने देखेंगे ये हुआ कब, उन्नीस सौ उनतीस से 1933 के बीच। इसमें भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य शामिल थे। वायसराय लॉर्ड रिपन ने कहा था। अगला पॉइंट है, ढला लौह नौकरशाही हमेशा नहीं चल सकता है। वाल्मीकि आंदोलन के बारे में भी जान लीजिए, ये एक छोटा सा आंदोलन था जिसका प्रमुख केंद्र सतारा था। अठारह सौ सत्तावन के बाद का ही एक भारत छोड़ो आंदोलन, जिसके बारे में कौन नहीं जानता, एक बहुत गंभीर विद्रोह था। ये कथन लॉर्ड लिनलिथगो का है। तो इन्होंने इससे ये दर्शाया कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भी कम प्रभावी नहीं था। बंगाली कवि नवीन चंद्र सेन ने प्लासी के युद्ध के परिणाम को एक स्थायी दुख भरी रात कहा था। दिसंबर अठारह सौ छप्पन में सरकार ने पुराने लोहे वाली जो बंदूक ब्राउन बेस थी, इसके स्थान पर नवीन एनफील्ड राइफल का प्रयोग में लाने का निर्णय किया। अब इसका प्रशिक्षण दमदम, अंबाला और सियालकोट में किया जाना था। 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर में सैनिकों ने जो चर्बी लगे कारतूस थे, इनके प्रयोग से इनकार कर दिया और उनमें से एक सैनिक थे मंगल पांडे। इन्होंने अपने एक एजुडेंट पर आक्रमण करके उसकी हत्या कर दी। इन्होंने उसको गोली मारकर हत्या कर दी। अंग्रेजों द्वारा चौंतीसवीं एनआई रेजिमेंट भंग कर दी गई और अपराधियों को दंड दिया गया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो प्रारंभ है ये 10 मई को मेरठ से हुआ। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको ये डेट प्रिपेयर करनी है, कहाँ से स्टार्ट हुआ और डेट क्या थी। अब विद्रोहियों ने 12 मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली पर अधिकार कर लिया। ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया है, तो इससे भी आप परिचित रहिए कि दिल्ली पर, और सबसे पहले इन्होंने दिल्ली पर ही अधिकार किया था। अगर डेट पूछी जाएगी तो 12 मई अठारह सौ सत्तावन रहेगी। अब इसमें देखिए कई लोगों का रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहा, उसमें रानी लक्ष्मीबाई का नाम हर कोई जानता है और उन्हीं के बारे में कुछ डिटेल्स दी गई हैं कि रानी लक्ष्मीबाई, इनका मूल नाम था मणिकर्णिका और इनका जन्म कहाँ हुआ तो 19 नवंबर 1835 को गोलघर में हुआ था, जो इस समय वर्तमान समय की बात की जाए तो वाराणसी में है। उनके पिता थे मोरोपंत, झांसी के महाराजा गंगाधर राव के दरबार में गए और रानी लक्ष्मीबाई का विवाह झांसी के महाराजा गंगाधर राव के साथ हुआ। यही विद्रोह था अठारह सौ सत्तावन का, जिसमें झांसी में 4 जून अठारह सौ सत्तावन को रानी लक्ष्मीबाई के नेतृत्व में विद्रोह की शुरुआत हुई और अंग्रेज जनरल ह्यूरो से लड़ते हुए 18 जून अठारह सौ अट्ठावन को ये वीर गति को प्राप्त हुई थी। चूँकि रानी लक्ष्मीबाई ह्यूरो से लड़ रही थी और इससे लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुई थी, क्योंकि यहाँ पर झांसी में जो विद्रोह को दबाने का कार्य था वो ह्यूरोज ने किया था। तो लड़ते लड़ते जब वीर गति को प्राप्त हुई तो रानी लक्ष्मीबाई के बारे में इनकी मृत्यु पर ह्यूरोज ने कहा था कि भारतीय विद्रोहियों में यहाँ सोई हुई औरत अकेली मर्द है। तो ये कथन भी आपको याद रखना है।
झांसी के बाद अब विद्रोह की बात करेंगे लखनऊ में। तो लखनऊ उस समय अवध कहा जाता था। अवध में विद्रोह का जो प्रारंभ है, डेट याद कर लीजिए, 30 मई अठारह सौ सत्तावन को हुआ। विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया और उन्होंने अपने बेटे बिरजिस कादिर को नवाब घोषित किया। अंत में 21 मार्च अठारह सौ अट्ठावन को कैम्पबेल ने गोरखा रेजिमेंट की सहायता से लखनऊ पर पुनः अधिकार किया। तो यहाँ पर विद्रोह शुरू हुआ 30 मई अठारह सौ सत्तावन को, पुनः इस पर अधिकार अंग्रेजों ने कब किया? 21 मार्च अठारह सौ अट्ठावन को। डेट दोनों याद रखनी है, ठीक है। 5 जून अठारह सौ सत्तावन को कानपुर में नाना साहब, जिन्हें धोधो पंत भी कहा जाता था, इनको पेशवा मानकर स्वतंत्रता की घोषणा की गई। नाना साहब को सेनापति तात्या टोपे से बहुत सहायता मिली थी और अजीमुल्ला खां नाना साहब के सलाहकार भी थे। अजीमुल्ला खां के बारे में भी पूछा गया है और इनको क्रांति दूत के नाम से भी जाना जाता है। तो ये बात हो गई अजीमुल्ला खां की। तात्या टोपे को रामचंद्र पांडुरंग के नाम से भी जाना जाता है और इनका जन्म कहाँ हुआ? तो महाराष्ट्र में योला गांव है, वहाँ हुआ था। तात्या टोपे को 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को फांसी दी गई थी 1859 में। आउवा के ठाकुर कुशल सिंह ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों और जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित किया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को मिर्जा गालिब ने स्वयं अपनी आंखों से देखा था और मिर्जा गालिब का जो जन्म है वो 27 दिसंबर सत्रह सौ छियानबे को आगरा में हुआ था। इनकी मृत्यु कब हुई तो डेट ये भी देख लीजिए, 15 जनवरी अठारह सौ उनहत्तर को दिल्ली में हुई थी। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संघर्ष में ग्वालियर के सिंधिया ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की थी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जो भारत का गवर्नर जनरल था वो कैनिंग था और विद्रोह के समय कैनिंग ने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय भी बनाया था। कैनिंग भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल था और ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन ये नियुक्त होने वाला पहला वायसराय भी था। अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह को भारत में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के नाम से जाना जाता है तथा ब्रिटेन में इसे इंडियन म्यूटिनी के नाम से अभिहित किया जाता है। 1857 के रिवोल्ट के समय बैरकपुर में lieutenant general sir John Bennett Hersey commanding officer थे। इनके बारे में नाम भी याद रखिए, अगर आपसे पूछ लिया जाए तो ये नाम याद रखिएगा। 14 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को अंग्रेजों द्वारा दिल्ली पर अधिकार करने के क्रम में ये जो जनरल जॉन निकोलसन था, इसकी मृत्यु हो जाती है। लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय अंग्रेज रेजिडेंसी की रक्षा करते हुए sir Henry Lawrence, major general Havelock और जनरल नील, इनकी मृत्यु हुई थी। प्रश्न ये भी पूछा गया, आपके जितने भी इसमें देखेंगे फैक्ट्स दिए गए हैं वो आपके प्रश्नों से रिलेटेड हैं और इनसे प्रश्न पूछे भी जा सकते हैं। अठारह सौ सत्तावन के भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के सरकारी जो इतिहासकार थे सुरेंद्र नाथ सेन, इनकी पुस्तक है 1857 1950 1857 जो कि 1957 में प्रकाशित हुई थी। सर सैयद अहमद खान द्वारा लिखित पुस्तक थी असबाब बगावत हिंद 1859 में प्रकाशित हुई थी, इसी पर थी, जिसमें अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों की चर्चा की गई थी। भारत सरकार द्वारा आरसी मजूमदार को अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का इतिहास लिखने के लिए नियुक्त किया गया था, लेकिन सरकारी समिति से अनबन हो गया इनका और इसके कारण इन्होंने इस कार्य को करने से इनकार कर दिया था। और इनकी पुस्तक थी the Sepoy Mutiny and the Rebellion of 1857 इसको इन्होंने स्वतंत्र रूप से लिखा और पब्लिश किया 1957 में। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन की बात की जाए तो इसके बाद ब्रिटिश सरकार ने भारतीय फौज के नवगठन के लिए पील आयोग का गठन किया और जिससे सेना में देखेंगे आप रेजिमेंटों को जाति, समुदाय और धर्म के आधार पर अब विभाजित किया गया। बंगाल में जो यूरोपीय सैनिकों का जो अनुपात था वो एक अनुपात दो रखा गया, जबकि मद्रास में इसे कितना रखा गया? एक अनुपात तीन का। मद्रास और बम्बई दोनों जगह यही अनुपात था, एक अनुपात तीन। बेंजामिन डिजराइली इन्होंने 1857 के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह कहा है। कई बार मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन आता है ना कि आपको दे दिया जाता है किसने क्या कहा इस विद्रोह को, तो नाम आप याद रखिए, बेंजामिन डिजराइली ने क्या कहा? राष्ट्रीय विद्रोह कहा। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ी घटनाओं का कालक्रम अब देखते चलिए, जैसे कि कांग्रेस मंत्रालयों का जो इस्तीफा था वो अक्टूबर नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में हुआ। मुस्लिम उद्धार दिवस 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस, व्यक्तिगत सत्याग्रह ये 17 अक्टूबर 1940 और प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस 16 अगस्त 1946 को था। आप देखेंगे सारी घटनाएँ जो हैं भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ी हुई सभी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद के हैं, तो क्रोनोलॉजी में अगर लगाने को आएगा तो अब आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अठारह सौ सत्तावन में लंदन से प्रकाशित समाचार पत्र टाइम्स के जो संवाददाता थे सर विलियम हार्वर्ड रसेल, इन्होंने लिखा था कि उत्तर भारत में कोई भी श्वेत व्यक्ति की कार को मैत्रीपूर्ण दृष्टि से नहीं देखता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो हमने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में जाना। पिछली क्लास पढ़नी है आपको, आज जो क्लास हुई उसको पढ़ना है, कल एक और क्लास होगी जिसमें आपका 1857 का रिवोल्ट कंप्लीट हो जाना है। अगर आपको इससे रिलेटेड किसी भी टॉपिक में, इससे रिलेटेड किसी भी फैक्ट में आपको प्रॉब्लम है, कोई भी सुझाव है आपका, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। इस वीडियो की पीडीएफ आपको चाहिए या फिर डिटेल एनालिसिस में आपको वीडियो क्लासेस चाहिए, इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर पर जा कर के study for civil services का ऐप डाउनलोड करना है, जहां पर आपको आपके कोर्स से रिलेटेड सारी जानकारी दी गई है। जो भी कोर्स आप लेंगे, जिस भी प्रिपरेशन कर रहे हैं एग्जाम की, आप अगर वो कोर्स परचेज करते हैं तो Gyan sir coupon code apply करके आप 20% का तुरंत डिस्काउंट पा सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। अभी तक आप अगर वीडियो देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। अदर वीडियोस के नोटिफिकेशन आसानी से मिलते रहें तो बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। मैं मिलती हूँ अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।